Hello friends, repeat study channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम जानेंगे ऑफ और ऑफ के डिफरेंस के बारे में कि हमारे ऑफ और ऑफ में क्या डिफरेंस होता है। दोस्तों आप बहुत ही कंफ्यूज होते हो कि कहाँ पर हम ऑफ का यूज करें और कहाँ पर हम डबल एफ वाले ऑफ को यूज करें। तो दोस्तों आप इस वीडियो को एंड तक देखिए और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि एंड तक आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर हम ऑफ का यूज़ करते हैं और कहाँ पर हम डबल एफ वाले ऑफ को यूज़ करते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और जानते हैं किस तरीके से हम इनका अपनी इंग्लिश ग्रामर में यूज़ करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपके सामने कुछ रूल लिखे हैं जिनके माध्यम से आप इन्हें और भी बेहतर तरीके से समझ सकोगे। तो दोस्तों मैंने आपके सामने ऑफ को यूज़ करने के लिए कुछ रूल लिखे हैं। पहला यूज़ करते हैं हम ऑफ का नॉन लिविंग पोजीशन बताने के लिए। जब आप किसी निर्जीव चीज़ का पोजीशन बताते हो यानी अधिकार बताते हो तो आप यूज करोगे ऑफ का। अगला है दोस्तों लिविंग पोजीशन। लिविंग पोजीशन मतलब किसी सजीव चीज़ का पोजीशन बताने के लिए। जब किसी सजीव चीज़ का आप पोजीशन बताते हो यानी कि अधिकार बताते हो तो आप यूज करोगे ऑफ का। अगला है दोस्तों रिलेशन बताने के लिए। जब आप किसी भी चीज़ का रिलेशन बताते हो तो आप यूज करोगे ऑफ का। अगला है दोस्तों पार्टिटिव। पार्टिटिव किसे कहते हैं दोस्तों? ये आप एक नया शब्द सुन रहे होंगे कि पार्टिटिव, ये पार्टिटिव क्या होता है? तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि हमारा पार्टिटिव क्या होता है। तो दोस्तों पार्टिटिव हम उसे कहते हैं जहाँ से किसी चीज़ की उत्पत्ति होती है। यानी कि दोस्तों मैं आपके सामने एक सेंटेंस बोलता हूँ जिसके माध्यम से आप इसे और भी बेहतर तरीके से समझ सकोगे। इस किताब के क्वेश्चन बहुत ही अच्छे हैं। इस किताब के क्वेश्चन यानी कि प्रश्न बहुत ही अच्छे हैं। तो जो प्रश्न की जो शुरुआत हुई है वो कहाँ से आए हैं? उस बुक में से आए हैं। अगर वो बुक नहीं होती तो वो प्रश्न भी नहीं होते। तो जहाँ कहीं से भी किसी भी चीज़ की उत्पत्ति होती है हम उसे कहते हैं दोस्तों पार्टिटिव। अगला है दोस्तों हमारा मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन का क्या मतलब है दोस्तों? जब आप गुणा बताते हो, मल्टीप्लिकेशन का मतलब होता है गुणा। जब आप गुणा बताते हो तो आप यूज करोगे ऑफ का। आप इन्हें एग्जाम्पल के माध्यम से और भी बेहतर तरीके से समझ सकोगे दोस्तों। उससे पहले दोस्तों हम समझ लेते हैं कि कब कब हम अपने ऑफ का यूज करते हैं। अब दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि ऑफ का यूज हम कब कब करते हैं, यानी कि इन पांच चीज़ों को बताने के लिए हम ऑफ का यूज करते हैं। अब वहीं पर दोस्तों हम डबल एफ वाले ऑफ का यूज करते हैं सडन सेपरेशन के लिए। सडन सेपरेशन क्या होता है दोस्तों? अचानक से किसी चीज़ का अलग होना। जब कोई चीज़ अचानक से अलग होती है तो हम उसके लिए यूज करते हैं ऑफ का। ये बात आपको याद रखनी दोस्तों। इसे आप एग्जाम्पल के माध्यम से और भी बेहतर तरीके से समझोगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक एक एग्जाम्पल देख लेते हैं इन सभी सेंटेंसों का।
तो दोस्तों मैंने आपके सामने पहला सेंटेंस लिखा है चेयर्स लेग, क्योंकि दोस्तों हम जहाँ पर Of का यूज करते हैं वहाँ पर हम एपोस्ट्रोफी एस का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब निर्जीव चीज़ का पोजीशन बताया जाता है तो हम वहाँ पर एपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं कर सकते। ये बात आपको याद रखनी दोस्तों। जब मैं आपको एपोस्ट्रोफी एस के बारे में बताऊंगा तो आपको ये चीज़ डिटेल से बताऊंगा दोस्तों। तो आपको ये बात याद रखनी है कि जब हम Of का यूज़ करते हैं वहाँ पर हम एपोस्ट्रोफी एस का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब हम निर्जीव चीज़ का पोजीशन बताते हैं तो हमें वहाँ पर एपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं करना होता, वहाँ पर हम Of का ही यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने इस सेंटेंस को इस तरीके से बोलना है, लेग Of चेयर, यानी कि कुर्सी की टांग, क्योंकि दोस्तों कुर्सी भी निर्जीव है और कुर्सी की टांग है वो भी निर्जीव है। तो दोस्तों यहाँ पर कुर्सी का पोजीशन बताया जा रहा है टांग के ऊपर कि जो टांग है वो किसकी है, कुर्सी की है। तो ये बात आपको याद रखनी है दोस्तों। अगला है दोस्तों लिविंग पोजीशन। अब लिविंग पोजीशन क्या होता है दोस्तों वो आपको मैं अभी बताता हूँ दोस्तों। जैसे मैंने ये एक सेंटेंस लिखा है दोस्तों, this home is of Rahul, कि यह this home माने यह घर, इज माने है, Of राहुल माने राहुल का, यह घर राहुल का है। तो दोस्तों इस वाले सेंटेंस में जो घर है वो किसका है, राहुल का है, यानी कि एक सजीव व्यक्ति का पोजीशन बताया गया है एक निर्जीव चीज पर कि जो घर है वो किसका है, राहुल का है, यानी कि this home is of Rahul, यह घर राहुल का है। तो राहुल का पोजीशन यानी कि अधिकार बताया जा रहा है उस घर के ऊपर। तो दोस्तों इसलिए हम इसका यूज करते हैं लिविंग पोजीशन के रूप में कि जब किसी लिविंग चीज का किसी निर्जीव चीज पर या फिर सजीव चीज पर अधिकार बताया जाए तो भी दोस्तों हम यूज करते हैं Of का। ये बात आपको याद रखनी है। अगला है दोस्तों हमारा रिलेशन बताने के लिए। अब रिलेशन बताने के लिए किस तरीके से हम अपने सेंटेंसों में यूज करते हैं इसका, ये हम जान लेते हैं दोस्तों। रिलेशन बताने के लिए इस तरीके से यूज करते हैं दोस्तों हम इसका। जैसे मैंने आपके सामने एक सेंटेंस लिखा है ब्रदर Of राम, यानी कि राम का भाई। तो यहाँ पर जो संबंध है दोस्तों वो बताया जा रहा है कि ब्रदर Of राम, राम का भाई, यानी कि जो राम है उसका भाई, राम का और उसके भाई का रिलेशन बता रहा है कौन, ये Of. तो दोस्तों हम कह सकते हैं रिलेशन बताने के लिए भी हम किसका यूज करते हैं, Of का यूज करते हैं। और दोस्तों हम इसे इस तरीके से भी बना सकते हैं राम्स ब्रदर, क्योंकि दोस्तों सजीव चीज का सजीव चीज के ऊपर अधिकार बराबर होता है। जितना अधिकार उसके भाई का राम पर है और उतना ही अधिकार राम का उसके भाई पर है। तो दोस्तों हम इस सेंटेंस को राम्स ब्रदर इस तरीके से भी बोल सकते हैं। इस वाले सेंटेंस दोस्तों हमने एपोस्ट्रोफी एस का यूज किया है और ऊपर वाले सेंटेंस हमने Of का यूज किया है। ये बात आपको याद रखनी है दोस्तों। अब हम जान लेते हैं दोस्तों पार्टिटिव के रूप में किस तरीके से हम अपने सेंटेंसों में Of का यूज करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपके सामने एक सेंटेंस लिखा है ए मेंबर Of फैमिली। तो दोस्तों इस सेंटेंस की हिंदी है परिवार का एक व्यक्ति। तो दोस्तों यहाँ पर व्यक्ति जो है वो कहाँ से आया है, परिवार में से आया, यानी कि ये व्यक्ति की शुरुआत कहाँ से हुई, इस परिवार से हुई, क्योंकि दोस्तों परिवार में से ये व्यक्ति आया है। तो मैंने आपको बताया था पार्टिटिव हम उसे कहते हैं जहाँ से किसी चीज़ की उत्पत्ति होती है। तो तो इस मेंबर की उत्पत्ति कहाँ से हुई दोस्तों? इस फैमिली से हुई। अगर फैमिली नहीं होती तो ये मेंबर भी नहीं होता। तो दोस्तों जहाँ से किसी भी चीज़ की शुरुआत होती है तो हम उसे कहते हैं पार्टिटिव, और इसीलिए दोस्तों हमने इसमें ऑफ का यूज किया है, आप देख सकते हो। अब देख लेते हैं दोस्तों मल्टी एप्लीकेशन के रूप में किस तरीके से हम अपने ऑफ का यूज करते हैं। दोस्तों मैंने आपके सामने लिखा है 25% Of 200। तो दोस्तों इसमें पूछा गया है कि 200 का 25% कितना होगा। तो दोस्तों आप परसेंट निकालना नहीं जानते हो तो मैं आपको बताता हूँ परसेंट किस तरीके से निकाली जाती है। तो दोस्तों परसेंट निकालने के लिए सबसे पहले तो हम यहाँ पर परसेंट जितने की निकलवाई जाती है हम उस शब्द को लिखते हैं। उसके बाद दोस्तों कितने में से निकलवाई जा रही है उसको लिखेंगे। तो 200 की निकलवाई जा रही है 25%, कितनी दोस्तों? 25% 200 की। और उसके नीचे दोस्तों हमें 100 को लिखना होता है। तो दोस्तों आप इसमें क्या करोगे, जीरो से दो जीरो को काट दोगे तो ये कट गए। अब दोस्तों 25 दूनी 50 होते हैं, तो यहाँ पर कितने आएंगे दोस्तों? 50 आएंगे। तो दोस्तों 200 की 25% कितने हो गए? 50 हो गए। जब आप 200 में किसी से 25% लोगे तो आपके रुपए कितने बने? 50 बने। तो दोस्तों आप कह सकते हो 25% Of 200, यानी कि 200 का 25% कितना होगा। तो 200 का 25% कितना होगा दोस्तों? 50 होगा। अब आप इस बात को समझ गए होंगे दोस्तों। तो मैंने आपको ऑफ के पांचों रूल बता दिए दोस्तों कि किस तरीके से हम इनका अपनी इंग्लिश ग्रामर में यूज करते हैं। अब हम जान लेते हैं ऑफ यानी कि डबल एफ वाले ऑफ को किस तरीके से यूज करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपके सामने एक सेंटेंस लिखा है, the girl fell off her scooter and got injured. तो दोस्तों इस सेंटेंस की हिंदी है, द गर्ल माने लड़की, फील माने गिर गई, ऑफ हर स्कूटर माने अपने स्कूटर से, एंड और गॉट इंजर्ड और घायल हो गई। यानी कि दोस्तों लड़की जो थी वो अपने स्कूटर से गिर गई और वो घायल हो गई। तो जो लड़की थी वो स्कूटर से गिरी होगी तो कैसे गिरी होगी? अचानक से गिरी होगी। अब जानबूझकर तो वो नहीं गिरना चाहेगी कि लाओ मैं गिर जाऊं और घायल हो जाऊं, ऐसा तो नहीं करेगी ना, वो अचानक से गिरी होगी यानी कि एक्सीडेंटली। तो जब कोई चीज़ अचानक से होती है तो उसके लिए हम दोस्तों ऑफ का यूज करते हैं। आप इस सेंटेंस में देख सकते हो कि हमने ऑफ का यूज किया है। अगला सेंटेंस है दोस्तों हमने she jumped off the ground, वह जमीन पर कूदी। व्हेन माने जब, सी सा उसने देखा, ए स्नेक एक सांप, बिसाइड हर माने अपने पास। जब उसने अपने पास एक सांप देखा तो वो अचानक से कूदी। तो जैसे ही वो कूदी होगी तो वह जमीन से अलग हुई होगी, तो अचानक से अलग हुई ना वो, जैसे ही उसने सांप देखा तो वो अचानक से उड़ गई। तो इस तरीके की सिचुएशन में आप यूज करोगे ऑफ का। किसका दोस्तों? ऑफ का। जैसे हम कहते हैं ना दोस्तों टेक ऑफ, तो टेक ऑफ का मतलब क्या होता है दोस्तों? जो एरोप्लेन होता है वो जमीन की सरफेस को छोड़ता है अचानक से, तो इसलिए हम दोस्तों कहते हैं टेक ऑफ। आप जब चटकनी बंद करते हो तो आप क्या कहते हो? ऑफ। तो वहां पर डबल एफ वाला ऑफ यूज किया जाता है, क्योंकि दोस्तों जब आप चटकनी को दबाते हो तो अचानक से जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो रहा होता है बिजली में, वायर में, वो अचानक से क्या होता है दोस्तों? बंद होता है, यानी कि उनका अचानक से टूटना क्या कहलाता है दोस्तों?
Of कहलाता है। जब कोई चीज़ अचानक से हटती है किसी भी चीज़ से तो आप वहाँ पर यूज करोगे Of का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ अब आप समझ गए होंगे कि कहाँ पर हम डबल एफ वाले Of को यूज करते हैं और कहाँ पर हम एक एफ वाले Of को यूज करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको डिफरेंस बता दिया है दोनों में। जब कोई चीज़ अचानक से अलग होती है तो हम वहाँ पर डबल एफ वाले Of को यूज करते हैं, और जब रिलेशन, पार्टिटिव, मल्टी एप्लीकेशन और नॉन लिविंग पोजीशन और लिविंग पोजीशन बताया जाता है दोस्तों, आप वहाँ पर यूज करोगे Of का। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से हम अपने सेंटेंसों में Of और Of का यूज करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।